पून वर्ग बनाने की विधी द्वारा निम्न द्विगात समीकरणों को हल कीजे यहां हमें साथ प्रशन मिले हैं हमारा पहला प्रशन है 3x²-5x2 बराबर 0 हमें जो समीकरण मिला है द्विगात समीकरण दिया है हमारा समीकरण है 3x²-5x2 बराबर 0 हम अचरपद अर्थात माइनस 2 का पक्षांतरण करें दूसरे पक्ष में ले जाएं तो समीकरण हो जाता है 3x²-5x बराबर माइनस 2 हमारा समीकरण यदि हम अचरपद को दूसरे पक्ष में ले जाते हैं तो समीकरण हो गया 3x²-5x बराबर है माइनस 2 अब हम x square का जो गुणांग है वो पाते हैं कि यहां समीकरण में है 3 x square का गुणांग क्या है 3 इसको यदि हमें 1 बनाना है तो हमें पूरे समीकरण में 3 का भाग लगाना पड़ेगा तो हम x square के गुणांख को एक बनाने के लिए पूरे समीकरण में 3 का भाग लगा देते हैं हमारा समीकरण बन जाएगा x square minus 5 बटा 3x बराबर minus 2 बटा 3 अब समीकरण को हमें पूर्ण वर्ग बनाने के लिए जो left hand side है उसको पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हमें क्या करना होगा पूर्ण वर्ग बनाने के लिए दोनों पक्षों में x के गुणांख के आधे का वर्ग जोड़ देते हैं हम क्या करते हैं x का गुणांख क्या है यहाँ पर minus 5 बटा 3 है तो हम पून व्रग बनाने के लिए क्या करते हैं, माईनस पाँच बटा 3 का जो वरग है, उसे का आधा करते हैं अरथात 5 बटा 6, तो 5 बटे 6 का वरग हम दोनों पक्शों में जोड़ने से, क्या पराप्त करेंगे? हम प्राप्त करते हैं कि समी करन बन गया x square minus 5 बटा 3x plus 5 बटा 6 का whole square दोनों पक्षों में हमने जोड़ दिया तो right hand side हमारा हो गया minus 2 बटा 3 plus 5 बटा 6 का whole square यह हमने पून वर्ग बनाने के लिए किया है पुने समझते हैं पून वर्ग बनाने के लिए जो x का गुनांग है x का गुनांग यहां 5 बटा 3 है minus 5 बटा 3 का वर्ग भी करेंगे तो वर्ग होने से धनात्मक हो जाएगा इसलिए हमने 5 बटा 3 का आधा किया minus 5 बटा 6 हो जाएगा और उसका वर्ग अर्थात हमने 5 बटा 6 का whole square दोनों पक्षों में जोड दिया minus 5 बटा 6 का वर्ग भी हम जोड सकते हैं क्योंकि square होने से वो मान धनात्मक हो जाएगा तो यहां हमने 5 बटे 6 का square दोनों पक्षों में जोडा है अब left hand side हमारा एक पूर्ण वर्ग बन गया है left hand side हमारा एक पूर्ण वर्ग बन गया है पूर्ण वर्ग क्या है यह x का whole square minus 2 into x plus 5 बटा 6 plus 5 बटे 6 का whole square यह हमने इसको x a square minus 2 a b plus b square के रूप में लिख दिया तो हमने left hand side को क्या लिख दिया x का whole square minus 2 गुणा x plus 5 बटा 6 यह मान कितना होता है? minus 5 बटा 3 x होता है और यह हमारा 5 बटा 6 का whole square as it is है right hand side को देखें यह minus 2 बटा 3 5 बटा 6 का whole square अरथा 25 बटा 36 यह मान हो गया तो पूर्ण वर्ग क्या बन गया है? यह बन गया x minus 5 बटे 6 का whole square left hand side हमारा पूर्ण वर्ग बन गया perfect square हो गया x minus 5 बटे 6 का whole square right hand side लगुत्तम क्या आएगा? 3 और 36 का लगुत्तम वाया 36 अश में हम क्या प्राप्त करेंगे? 3 का भाग लगाएंगे 36 में तो आएगा 12 12 जब 2 से गुणा होगा तो आएगा minus 24 plus 36 में 36 का भाग लगाया 1 1 को जब हमने 25 से गुणा किया तो आया 25 अर्थात अश हमारा हो गया minus 24 plus 25 बटा 36 जो मानाता है 1 बटा 36 के बराबर तो x minus 5 बटे 6 का whole square 1 बटा 36 के बराबर है दोनों पक्षों में अब हम वर्ग मूल देते हैं तो वर्ग मूल लेने से दोनों पक्षों में हमें क्या प्राप्त होगा left hand side क्योंकि एक perfect square है पूंड वर्ग है तो left hand side से तो square हट जाएगा ये मान हो जाएगा x minus 5 बटा 6 right hand side क्या हो जाएगा plus minus 1 बटा 6 1 बटा 36 का वर्ग मूल 1 बटा 6 होता है plus minus इसले लिया है क्योंकि वर्ग मूल लेने के बाद हमें दोनों चिन लगाने होते है अर्थात यदि ये मान हमको दो मान हैं एक तो धनात्मक चिन के साथ है plus 1 बटा 6 एक रिनात्मक चिन के साथ है 1 बटा 6 तो हम दोनों मानों के साथ अब x के दो मान निका लेंगे तो this implies कि x minus 5 बटे 6 या तो 1 बटा 6 है या x minus 5 बटा 6 minus 1 बटा 6 है x के 200 मान हो गए या तो ये left and side के 200 मान हो गए left and side के 200 मान कौन कौन से हुए एक तो हुआ plus का 1 बटा 6 दूसरा हुआ minus का 1 बटा 6 अर्थात x-5-6 यदी 1-6 है तो पक्षान्तरन से x बरावर कितना हो जाएगा? 5-6 प्लस 1-6 या x बरावर क्या हो जाएगा? 5-6-1-6 इसमें हमने एक रहिक समी करन को जैसे हल करते हैं x कमान पक्षान्तरन से निकाला है अब हल करें तो X बराबर हो गया 6 बटा 6 या X बराबर हो गया 4 बटा 6 हल किया हमने तो क्या पराप्त किया कि मान आता है X बराबर 1 या X बराबर 2 बटा 3 6 बटा 6 एक होता है 4 बटा 6 सरल करने से आता है 2 बटा 3 तो इसलिए दिये गए समीकरण के दो मूल हो गए एक और दो बटा तीन तो आता है दिये गए द्विगा समीकरण के मूल एक या दो बटा तीन है तो हमने दिये गए पहले प्रशन का तीन एक्स स्क्वायर माइनस पांच एक्स प्रस दो बराबर जीरो का पून वर्ग बनाने की विधी द्वारा हल ग्यात किया और हम पाते हैं कि दिये गए द्विगा समीकरण के दो मूल है एक और दो बटा तीन अब हम अगले प्रशन को देखते हैं दूसरे प्रशन को देखते हैं तो यहां हमें दूसरे प्रशन क्या मिला है दिया गया द्विगा समीकरण है 5 x square minus 6 x minus 2 बराबर 0 हमें दिविगात समी करण है 5 x square minus 6 x minus 2 बराबर 0 हम पक्षांतरण करें और हम पहले हम x square का जो गुणांक है उसको एक बनाते है तो x square का गुणांक एक बनाने से हम क्या पराप्त करते हैं कि x square minus 6 बराबर 0 आता है जब हम समी करण में 5 का भाग लगा देते हैं क्योंकि हमें x square का गुणांक जो है वो एक पराप्त करना है यहां 5 है तो पूरे समी करण में हमने 5 का भाग लगाया समी करण क्या बन गया x square minus 6 बराबर 5 x minus 2 बराबर 0 यह हमारा समीकरण बन गया अब हम पक्षांतरण करते हैं तो अचर पद को हम दूसरे पक्ष में ले जाते हैं लेफ्ट एंड साइड हो जाएगा x स्क्वाइर माइनस 6 बटा 5 x राइट एंड साइड में हम माइनस 2 बटे 5 को ले आए तो यह हो गया 2 बटा 5 बराबर प्लस का 2 बटा 5 अब पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हमने क्या किया जो 6 बटा 5 है उसका आधा किया अरथा 3 बटा 5 उसका वर्ग किया 3 बटे 5 का वर्ग दोनों पक्षों में जोड दिया हमने पूर्ण वर्ग बनाने के लिए जो x का गुणांग है 6 बटा 5 उसका आधा अर्था 3 बटे 5 का वर्ग दोनों पक्षों में जोड दिया तो left hand side हमारा अब एक पूर्ण वर्ग बन गया है x minus 3 बटे 5 का whole square क्योंकि ये अब a square minus 2ab plus b square का रूप बन गया है तो x minus 3 बटे 5 का whole square ये हमारा left hand side हो गया right hand side क्या है 3 बटे 5 का square अर्थात 9 बटे 25 प्लस 2 बटा 5 सरल करें right hand side को तो मान कितना आता है 25 तो लगुत्तम हो गया अश में हम प्राप्त करेंगे 9 प्लस 10 अर्थात 19 बटा 25 हमारा जो right hand side है वो सरल होके आता है 19 बटा 25 अब हम दोनो पक्षों में वर्ग्मूल लेते हैं तो दोनो पक्षों में वर्ग्मूल लेने पर square तो यहां हट जाएगा यह square यहां पर गलती से लगावा है तो x minus तीन बटे 5 का मान हो गया प्लस माइनस अंडर रूट उन्निस बटा पाँच अर्थात एकस माइनस तीन बटे पाँच का मान यदि हम धनात्मक लें तो तो हो जाएगा अंडर रूट उन्निस बटे पाँच रिनात्मक लें तो एकस माइनस तीन बटे पाँच का मान हो जाएगा minus under root 19 बटा 5 अर्थात पक्षांत्रन करने से हमें दो रेकिक समीकरण मिल गए पक्षांत्रन करें तो x बराबर हो गया 3 बटा 5 plus under root 19 बटा 5 और दूसरा समीकरण क्या बन जाएगा x बराबर 3 बटा 5 minus under root 19 बटा 5 जो लगुत्तम लेने से क्या हो जाएगा 3 plus under root 19 बटा 5 और यहाँ पर x का मान हो जाएगा 3 minus under root 19 बटा 5 तो हमने दो मूल प्राप्त कर लिए समीकरण के दो मूल है 3 plus under root 19 बटा 5 और दूसरा मूल है 3 minus under root 19 बटा 5 तो इस परकार हमने दिये गए द्रीघात समीकरण 5 x square minus 6 x minus 2 बटा जीरो के पूर्ण वर्ग बना के पूर्ण वर्ग बनाने की विधी दुआरा दो मूल प्राप्त किये दिये गए समीकरण के दो मूल है 3 plus under root 19 बटा 5 और 3 minus under root 19 बटा 5 अगला समीकरण देखते है अगला समीकरण तीसरा प्रश्ण है हमारा हमें यहां समीकरण मिला है 4 x square plus 3 x plus 5 बटाबर 0 तो हमारे इस समीकरण में हम सबसे पहले समीकरण में 4 का भाग लगा देते हैं क्योंकि हमें x square के गुणांक को एक बनाना है इसलिए यहां है x square का गुणांक दिये गए समीकरण में 4 है तो हम पूरे समीकरण में 4 का भाग लगा देते हैं समीकरण हो गया x square plus 3 बटा 4 x प्लस 5 बटे 4 बराबर 0 अब हम अचर पद को दूसरे पक्ष में ले गए तो वो माइनस का 5 बटा 4 हो जाएगा समीकरण हो गया x square plus 3 बटा 4 x बराबर माइनस 5 बटा 4 हमारा समीकरण क्या हो गया x square plus 3 बटा 4 x बराबर है माइनस 5 बटा 4 पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हम क्या करते हैं, हम X के गुणांग का आधे का वर्ग करते हैं और वो दोनों पक्षों में जोड़ देते हैं, तो X का गुणांग है यहां 3 बटा 4, उसका आधा किया तो वो हो गया 3 बटा 8, उसका वर्ग किया तो वो हो गया 3 बटा 8 का 3 बटे 8 का square, right hand side हमारा हो गया, 3 बटे 8 का square, minus 5 बटे 4, पूर्ण वर्ग बनाने पर, हम ये प्राप्त करेंगे, अर्थात, left hand side हमारा क्या हो गया, x plus 3 बटे 8 का square, right hand side को सरल करें, 3 बटे 8 का square होता है, 9 बटे 64, minus 5 बटा 4, 64 लगुत्तम हो गया, अश में हमने प्राप्त किया, 9 minus 80, जब 64 में हम 4 का भाग लगाते हैं, तो 16 आता है, और 16 पांच से गुणा होगा, तो ये आ जाएगा 80, तो अश हो जाएगा 9 minus 80, मान आया, minus 71 बटे 64, अब रिनात्मक संख्या हम प्राप्त कर रहे हैं, minus 71 बटे 64, जोकि 0 से छोटी होती है, रिनात्मक संख्या 0 से छोटी होती है, ये मान less than 0 है, अब ये मान संभव नहीं है, किसी वास्तविक संख्या के लिए, क्यों? क्योंकि कोई भी हम संख्या का जब पून्वर्ग करते हैं, तो पून्वर्ग सदैव धनात्मक होता है, यहां x प्लस 3 बटे 8 का स्क्वाइर, एक रिनात्मक संख्या आ रही है, less than 0 हम प्राप्त कर रहे हैं, अर्थात इस समीकरण के मूल वास्तविक मूल नहीं होंगे, तो क्योंकि किसी संख्या का पून्वर्ग रिनात्मक नहीं हो सकता है, अतह है, x का कोई वास्तविक मान समीकरण को संतुष्ट नहीं करेगा, इसलिए समीकरण का कोई वास्तविक हल नहीं है, समीकरण का हल होगा, कालपनिक हल होगा इसलिए इस समीकरण का कोई वास्तविक हल नहीं है पुन्हें इस बात को हम समझते हैं X प्लस तीन बटे आठ का स्क्वायर यहां हम राइट एंड साइड में पाते हैं कि एक रिनात्मक संख्या यह है माइनस 71 बटा 64 क्योंकि यहां तो लेफ्ट एंड साइड में तो एक पून्हें है राइट एंड साइड में एक रिनात्मक संख्या आ गई किसी भी संख्या का पून्हें रिनात्मक नहीं हो सकता है इसलिए X का कोई वास्तविक मान समीकरण को हल नहीं करेगा समीकरण को संतुष्ट नहीं करेगा ऐसा कोई मान नहीं हो सकता X का जो कि वास्तविक हो और वो इस समीकरण को सेटिस्पाई करे इसलिए समीकरण का कोई हल नहीं है इस समीकरण का कोई वास्तविक हल नहीं है कोई real value इस समीक्रन से हमें x की प्राप्त नहीं होगी